Hey guys, welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे एक uh, बहुत ही अच्छे फीचर के बारे में बात करूंगा जो कि Google Ads में है, जिसका कि नाम है चेंज हिस्ट्री। आप यहाँ अगर जाओगे मेन अपने स्क्रीन पे, आप यहाँ देख सकते हो चेंज हिस्ट्री। तो पहले तो आप समझो कि चेंज हिस्ट्री क्या करता है और ये क्या है, क्यों हेल्पफुल है। अब सी, आप चेंज हिस्ट्री में क्या देख सकते हो, आपने अपने Google Ads में जितने भी चेंजेस किए हैं वो सारी चीजें देख सकते हो, राइट। तो आपने जो जो चेंज किया है, से आपने कोई नया कैंपेन बनाया है तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि वो कैंपेन कब बना है, आपने उस कैंपेन के अंदर कोई चेंज किया है तो आप वो भी देख सकते हो। ये सारी चीजें आप देख सकते हो। प्लस सपोज करो कि आपने कोई चेंज कर दिया, अब आप उस चेंज को अंडू करना चाहते हो, राइट, तो आप वो काम भी कर सकते हो, ठीक है। अगर आपने कोई कैंपेन बनाया है, से कोई आपने उसमें बजट रखा है, आप वो बजट आपने कुछ रखा होगा उस समय, अब आप उस बजट को चेंज करना चाहते हो, उसको अंडू करना चाहते हो, जो बजट पहले था वही करना चाहते हो, तो वो काम आप कर सकते हो यहां से, राइट। तो देखो यहाँ पे मैं हूं चेंज हिस्ट्री पे। अब देखो यहाँ पे कोई मैंने काम किया होगा, एड ग्रुप क्रिएट किया है मैंने यहाँ पे, उसका नाम रखा है, और यहाँ पे एक ऑप्शन है अंडू, मैं यहां से अंडू कर सकता हूं, राइट। तो सारे चेंजेस को आप यहां से अंडू, देखो कई चेंजेस हैं जिन्हें कि आप अंडू नहीं कर सकते। देखो यहाँ पे कैंपेन क्रिएट किया है मैंने, तो मैं इसके अंडू नहीं कर सकता। यहाँ पे देखो मैंने एड ग्रुप क्रिएट किया है तो इसको मैं अंडू कर सकता हूं। यहाँ पे देखो मैंने फीड क्रिएट की है तो इसको मैं अंडू कर सकता हूं, राइट। प्लस आप ये देख सकते हो कि ये चेंज किया किसने है। देखो यहाँ पे मेरी ईमेल आईडी आ रही है, तो सपोज चार पांच लोग हैं जो कि आपके अकाउंट पे काम कर रहे हैं, आपने चार पांच लोगों को एक्सेस दिया हुआ है, तो किसने ये चेंज किया है आप यहां से वो देख सकते हो, और वो चेंजेस जो हैं आप अंडू कर सकते हो जो भी उन्होंने चेंजेस किए हैं। सी यहाँ पे अंडू का ऑप्शन है, तो ये देखो वीडियो एड रिमूव किया, वीडियो एड क्रिएट किया, आप इसको अंडू कर सकते हो, ठीक है। तो जो भी चेंजेस हैं आप यहां से अंडू कर सकते हो। अगला सवाल उठता है कि आप एक्सेस कैसे दे सकते हो, किसी और को अपने अकाउंट का एक्सेस कैसे दे सकते हो, या किसी और के अकाउंट का एक्सेस कैसे ले सकते हो। तो देखो आपको जाना है टूल्स एंड सेटिंग्स में, ठीक है, टूल्स एंड सेटिंग्स के अंदर जाना है, और आप यहां आओगे ना तो देखो आपको ऑप्शन मिल जाएगा, या सिंपल आप एक काम कर सकते हो, आप यहाँ पे अपने अकाउंट पे आ जाओ। देखो अकाउंट पे ऑप्शन नहीं आ रहा, तो आप यहाँ पे आओ टूल्स एंड सेटिंग्स में, और यहाँ पे देखो आपको ऑप्शन मिल जाएगा एक्सेस देने का। देखो यहाँ पे एक ऑप्शन है अकाउंट एक्सेस, देखो सेटअप के अंदर ऑप्शन है अकाउंट एक्सेस, तो आप अकाउंट एक्सेस पे जाओ।
और ये प्लस का ऑप्शन है, आप प्लस का ऑप्शन क्लिक करो, यहाँ पे ईमेल एड्रेस डालो जिसको भी आप एक्सेस देना चाहते हो, और देन आप क्या एक्सेस देना चाहते हो। अगर आप एडमिन बनाना चाहते हो तो आप उनको एडमिन बना सकते हो, आप स्टैंडर्ड एक्सेस देना चाहते हो तो ये चीजों का एक्सेस मिल जाएगा, आप उनको स्टैंडर्ड एक्सेस देना चाहते हो। ईमेल ओनली करोगे तो देख लो, आप इसमें रीड ओनली करोगे तो देखो ये सारे एक्सेस मिल जाएंगे, है ना। वो रिपोर्ट देख सकते हैं, कौन कौन इसमें प्रोडक्ट लिंक्स हैं वो सारी इंफॉर्मेशन देख सकते हैं, ईमेल ओनली यूजर्स ऐड कर सकते हैं, स्टैंडर्ड लिखोगे तो कैंपेन वगैरह बना सकते हैं, राइट। तो आपको जस्ट यहाँ पे ईमेल एड्रेस लिखना है जिसको भी आप एक्सेस देना चाहते हो, और यहां से आपको सेंड इनविटेशन कर देना है। जैसे ही आप इनविटेशन भेज दोगे उनको एक ईमेल आएगी और उस ईमेल से वो आपका इनविटेशन एक्सेप्ट कर सकते हैं, राइट। तो ऐसे आप किसी को भी अपने अकाउंट का एक्सेस दे सकते हो या किसी के अकाउंट का एक्सेस ले सकते हो। आपको किसी का अकाउंट का एक्सेस लेना है, आपको अपना ईमेल एड्रेस उन्हें देना है और वो उस ईमेल एड्रेस के यहाँ पे जस्ट डालेंगे और आपको एक्सेस दे देंगे। आप मेक श्योर करो कि आप स्टैंडर्ड एक्सेस लो किसी से। अगर आप एडमिन बनना चाहते हो तो आप एडमिन एक्सेस ले लो, वरना स्टैंडर्ड एक्सेस से नीचे मत लो आप, नहीं तो आप ऐड वगैरह बना नहीं पाओगे, बस आप देख पाओगे, राइट। तो यहां से आप एक्सेस ले सकते हो और चेंज हिस्ट्री में जाके जो भी चेंजेस हैं आप उन्हें अनडू कर सकते हो, राइट। तो बड़े काम की चीज है दोनों, क्योंकि आपको करना क्या है, जब भी आप किसी नए क्लाइंट के लिए काम कर रहे हो तो आप उस क्लाइंट को बोलो कि भैया आप अपना एड अकाउंट बनाओ और मुझे एक्सेस दे दो, है ना। वो अपना एड अकाउंट बनाए, अपना कार्ड लगाए, आप जस्ट उसे क्या दे दो, आप उसे एक्सेस दे दो या आप उसका एक्सेस ले लो, ठीक है। अपना सीधे आप अपना ईमेल एड्रेस दो और आप उस क्लाइंट को बोलो कि भैया आप मेरा यहाँ पे ईमेल एड्रेस डालिए और आप वहां से एक्सेस ले लो। या फिर एक काम आप और कर सकते हो, आप उस अकाउंट का या उस क्लाइंट का ईमेल एड्रेस या पासवर्ड ले लो, दोनों चीजें ले लो, आप नया एडवर्ड अकाउंट बना दो और खुद को एक्सेस दे दो और देन अपने क्लाइंट को बोल दो कि भाई अपना पासवर्ड आप रीसेट कर लो, ठीक है। तो ये दोनों काम आप कर सकते हो। अकाउंट एक्सेस से आप अकाउंट एक्सेस दे सकते हो, चेंज हिस्ट्री से आप सारे चेंजेस अंडू कर सकते हो, ठीक है जी। That's it from this lesson. Thank you so much for watching this video.